आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने इसका नाम सुना होगा और इसके बारे में पता होगा आपको, लेकिन मैं आज आपको कुछ सेट ऑफ रूल्स बताने वाला हूँ इस पर्टिकुलर इंडिकेटर के बारे में। इसके बाद आप वो इंडिकेटर अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं चार्ट के ऊपर। सबसे पहले मैं प्लॉट करके दिखा देता हूँ और फिर बताता हूँ किस तरीके से इसे यूज़ करना है। तो ये है हमारा आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का चार्ट। तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, इंडिकेटर हमें लगाना है। अब नॉर्मल जो इंडिकेटर हम सर्च करते हैं वो इस एरिया में सर्च करते हैं, तो यहाँ पे आपको नहीं देखना है, आपको देखना है इस एरिया में जहाँ पे ये आपको शॉर्ट और लॉन्ग की पोजीशन दिखाई देती है, उसको आपको ओपन करना है। और ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे फिक्स रेंज volume profile दिखाई देगा, इसको आपको ओपन करना है या फिर सिलेक्ट कर देना है। जैसे ही आप इसे सिलेक्ट कर देते हो तो आपको इसे लगाना कैसे है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए लगा रहे हो तो स्टार्टिंग पीरियड और एंड पीरियड तक आपको ये प्रोफाइल जो इंडिकेटर है वो लगाना है। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, वीकली डेटा ले रहा हूँ। पंद्रह मिनट की कैंडल मैंने ओपन की है और पूरे इस वीक का, मतलब 6 जून से लेके 10 जून तक का पूरा डेटा यहाँ पे मैं ले रहा हूँ कि कहाँ पे volume profile हमें क्या चीज़ें बता रहा है। अब सबसे पहले तो 6 जून का मॉर्निंग का पीरियड हम लेंगे। यहाँ पे 6 जून शुरू हुआ था यहाँ पे 9:15 से लेके, तो यहाँ से लेके जो अभी वीक ख़त्म हुआ है 10 जून को, वहाँ तक का पीरियड हम यहाँ पे कंसिडर करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से इंडिकेटर प्लॉट हो गया है। अब यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे कुछ बार्स है येलो और ऑरेंज कलर के, येलोइश ऑरेंज कलर के थोड़े से कुछ बार हमें दिखाई दे रहे हैं। अभी येलो कलर के जो बार है ये हमें बताते हैं निगेटिव वॉल्यूम, और ब्लू कलर के जो बार है ये हमें बताते हैं पॉजिटिव वॉल्यूम। इन दोनों का कॉम्बिनेशन करके कौन से प्राइस के ऊपर कितना ट्रेड हुआ है ये आपको volume profile बताता है। यहाँ पे आपको नीचे वॉल्यूम बार दिखाई देंगे, ये आपको वॉल्यूम कितना है उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे वो बताते हैं। लेकिन volume profile आपको क्या बताता है कि कौन से पर्टिकुलर प्राइस के ऊपर कितने ज़्यादा ट्रेड हुए हैं या फिर कितने वॉल्यूम के साथ ट्रेड हुए हैं, ये आपको इससे पता चलता है। बेसिकली ये जो इंडिकेटर है ये हमें मार्केट में सप्लाई जोन कहाँ पे है और डिमांड जोन कहाँ पे है ये बताता है। अब जहाँ पे सबसे ज़्यादा आपको वॉल्यूम दिखाई देगा या तो वो सप्लाई होगा या तो वो डिमांड जोन होगा। अब ये किस तरीके से पहचानना है ये भी आगे देखेंगे। तो यहाँ तो दो बातें क्लियर हो गई, येलो जो है वो निगेटिव दिखाता है और ब्लू जो है वो हमें क्या बताता है, पॉजिटिव वॉल्यूम बताता है। बेसिकली येलो वॉल्यूम अगर ज़्यादा होगा तो हमें वो निगेटिव सेंटिमेंट बताएगा और ब्लू वॉल्यूम अगर ज़्यादा दिखाई देगा तो हमें वो क्या करेगा कि पॉजिटिव सेंटिमेंट मार्केट में पता चलेगा। अब यहाँ पे आपको एक रेड कलर की लाइन दिखाई दे रही है। इस रेड कलर की जो लाइन है उसे हम पीओसी कहते हैं। पीओसी का मतलब क्या होता है, पॉइंट ऑफ कंट्रोल।
पॉइंट ऑफ कंट्रोल ये जगह होती है जहां पे सबसे ज़्यादा वॉल्यूम के साथ ट्रेड होता है, उस प्राइस के ऊपर सबसे ज़्यादा वॉल्यूम के साथ ट्रेड होता है। अब ये पॉइंट ऑफ कंट्रोल कहाँ पे है? ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये पॉइंट ऑफ कंट्रोल है, क्योंकि सबसे ज़्यादा ट्रेडिंग उसी वॉल्यूम के साथ हुई है। उसके बाद इसके यहाँ पे हुई है और कहीं भी उतनी ज़्यादा वॉल्यूम के साथ ट्रेड नहीं होती हुई दिख रही है। तो जहां पे सबसे ज़्यादा वॉल्यूम के साथ ट्रेड होंगे वो होगा आपका पॉइंट ऑफ कंट्रोल। अब पॉइंट ऑफ कंट्रोल के ऊपर आपको ये ब्लू कलर की लाइन दिखाई दे रही है। अब पॉइंट ऑफ कंट्रोल के ऊपर का ये जो एरिया है इसे हम कहते हैं वैल्यू एरिया हाई या फिर high value area, H V A, high value area इसे कहा जाता है, जो पीओसी के ऊपर वाला एरिया रहता है। और पीओसी के नीचे वाला जो एरिया जो रहता है उसे क्या कहते हैं, लो वैल्यू एरिया, या फिर इसे कहा जाता है L, L V A, low value area, या फिर वैल्यू एरिया लो भी कहा जाता है, कुछ भी आप कह सकते हैं यहाँ पे। लो वैल्यू एरिया और हाई वैल्यू एरिया, ये बात तो क्लियर हो गई कहाँ पे हमें पहचानना है। पीओसी के ऊपर होगा तो लो हाई वैल्यू एरिया, जिसे हम एक्सेप्टेंस भी कहते हैं। अब हाई वैल्यू एरिया क्यों यहाँ पे एक्सेप्टेंस किया जाता है? बहुत ज़्यादा ट्रेड यहाँ पे हुए हैं, लोग इस प्राइस के एरिया में बहुत ज़्यादा ट्रेड कर रहे हैं, भले वो शॉर्ट की पोजीशन हो भले वो बाई की पोजीशन हो, लेकिन उस एरिया में क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा लोग ट्रेड कर रहे हैं, हाई ट्रेडिंग वहाँ पे हो रही है, इसलिए उसे एक्सेप्टेंस कहा जाता है। और जो लो वैल्यू एरिया है यहाँ पे, यहाँ पे क्या कहा जाता है, यहाँ पे रिजेक्शन है, इस प्राइस के यहाँ पे रिजेक्शन फेस हो रहा है, तो लो ट्रेडिंग वहां पे हो रही है। अब ये हाई वैल्यू एरिया और लो वैल्यू एरिया किस तरीके से जाना जाता है, इसके ऊपर का। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो वॉल्यूम है बहुत कम है और ये जो वॉल्यूम है बहुत कम है, इसे हम कहेंगे हाई वैल्यू एरिया और लो वैल्यू एरिया। मतलब इसके ऊपर भी आपको क्या है कि बहुत ज़्यादा कम वैल्यू, कम वॉल्यूम के साथ ट्रेड आपको देखने के लिए मिल रहा है। तो यहाँ पे हम इसे कहते हैं कि एक्सेप्टेंस, रिजेक्शन, जो लो वैल्यू है, एक्सेप्टेंस नहीं रिजेक्शन, सॉरी, यहाँ पे ये जो हाई वैल्यू है यहाँ पे एक्सेप्टेंस कहेंगे, और जहाँ पे वॉल्यूम बहुत कम है, बहुत कम वॉल्यूम है, यहाँ पे वॉल्यूम दिखाई नहीं दे रहा है, इसे हम कहेंगे रिजेक्शन। रिजेक्शन क्यों? क्योंकि इस प्राइस के ऊपर जो स्टॉक है वो ऊपर की तरफ टिक नहीं रहा है, यहाँ से नीचे आ रहा है, यहाँ से नीचे आ रहा है, तो ये रिजेक्शन हो गया। और नीचे के साइड में भी क्या हो रहा है, प्राइस यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, तो यहाँ से नीचे स्टॉक नहीं जा रहा है, यहाँ से ऊपर ही आ रहा है। तो ये दो आ, क्या होते हैं कि रिजेक्शंस एरिया जिसे हम कहते हैं, या फिर लो ट्रेडिंग एरियाज इसे हम कहते हैं। अब ये जो इंडिकेटर पूरा है, आपको ये बार जो दिखाई दे रहे हैं, ये टोटल 24 बार्स रहते हैं। आप इसे 12 बार में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, आप सेटिंग में जाके इसे चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पे सेटिंग आपने ओपन किया, सेटिंग में आप अगर देखोगे तो इनपुट्स में आपको ये 24 बार दिखाई देंगे। आप इसे 12 बार में भी शिफ्ट कर सकते हैं, लेकिन मेरा यही मानना है कि आप जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है वो, वो आप रहने दीजिए। तो ओके कर देंगे, बाकी ऐसी कोई सेटिंग ज़्यादा इसमें करने के लिए है नहीं। अब रूल्स के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहला रूल है, अगर मार्केट टॉप बना रहा है, मतलब मार्केट पे एक्सट्रीम पीक बन गया है, लेकिन वहां पे वॉल्यूम बहुत कम है, जैसे कि यहाँ पे आप दिखाई दे रहे हैं, ये वॉल्यूम बहुत कम दिखा रहा है, ये हाई बना है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि लोग जो है वो इस हाई प्राइस के ऊपर ट्रेड करने के लिए नहीं आ रहे हैं। लोग या लोग यहाँ पे जो भी ट्रेडर्स है वो क्या कर रहे हैं, ये प्राइस बहुत हाई है, इसकी वजह से यहाँ पे ट्रेडिंग नहीं कर रहे हैं। तो इसे हम एक रिजेक्शन लेवल की तरह ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ से मार्केट नीचे आया है, यहाँ से मार्केट नीचे आया है। तो अगर एक्सट्रीम पीक के पास वॉल्यूम कम हो जाए तो वहां पे एक रिजेक्शन फेस हो सकता है, या फिर वहां पे हम कह सकते हैं कि बहुत ज्यादा लोग इंटरेस्टेड नहीं है उस प्राइस के ऊपर बाय करने के लिए, उनको लग रहा है कि बहुत ज्यादा हाई प्राइस है उसकी। लेकिन वही अगर हम नीचे की साइड में जाते हैं और हमें वॉल्यूम वहां भी कम दिखाई देने लगता है, मतलब अगर आपका बॉटम बन रहा है, जैसे कि यहाँ पे यहाँ पे बॉटम बन रहा है और बॉटम एरिया में वॉल्यूम एकदम से लो हो जाता है, तो वहां पे सेलर क्या कर रहे हैं, उस प्राइस के ऊपर सेल करने के लिए मना कर रहे हैं। उनको लग रहा है कि अब बहुत कम आ गया है, नीचे आ गया है स्टॉक, अब इससे ज्यादा क्या सेल करेंगे। तो यहाँ पे एक सपोर्ट बनने की कोशिश हो सकती है, या फिर यहाँ पे सपोर्ट बन सकता है। तो अगर बॉटम के साइड में वॉल्यूम कम होगा तो वहां पे सपोर्ट बनेगा, क्योंकि लोग वहां पे सेल करने के लिए नहीं आ रहे हैं। और अगर टॉप के साइड में वॉल्यूम अगर कम होगा तो वहां पे लोग बाय करने के लिए नहीं जाएंगे, वहां पे एक रिजेक्शन फेस हो सकता है। ये हमारा पहला रूल है, ये आपको ध्यान में रखना है। दूसरा जो रूल है वो है हाई वॉल्यूम नोड जो रहता है, हाई वॉल्यूम नोड जो है, मतलब जो हाई वॉल्यूम है यहाँ पे, यहाँ पे हाई वॉल्यूम नोड कहते हैं इसे, जो बार से इसे नोड कहा जाता है। हाई वॉल्यूम नोड के ऊपर अगर टॉप के यहाँ पे हाई वॉल्यूम नोड क्रिएट हो जाए, टॉप बन रहा है, मान लीजिएगा यहाँ पे टॉप बन रहा है और ये हाई वॉल्यूम के नोड यहाँ पे तैयार हो रहे हैं, तो आप इसे फ्यूचर का रेजिस्टेंस कह सकते हैं। अब इसे कैसे कहा जाएगा, यहाँ पे आप देख रहे हैं इस प्राइस एरिया में हाई वॉल्यूम के नोड बन रहे हैं और फिर से एक बार प्राइस यहाँ पे आने के बाद रिजेक्शन फेस हुआ है। तो जब भी अगर आपको volume profile आप लगाते हो, जैसे कि हमने अभी पाँच मिनट के कैंडल, पंद्रह मिनट के कैंडल के ऊपर लगाया है वीकली के हिसाब से, तो आपको टॉप जहां पे बन रहा है वहां पे अगर हाई वॉल्यूम नोड दिखाई दे, यानी कि ये जो बार्स है ये बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूम के साथ दिखाई दे, तो आपको समझ जाना चाहिए कि आगे आने वाले दिनों में ये रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। तो आप यहाँ आने के बाद शॉर्ट की पोजीशन ले सकते हैं। समझ में आ गया? अब दूसरी चीज़ है, अगर हाई वॉल्यूम नोड बन रहा है सपोर्ट के पास, यानी कि लो के पास, यहाँ पे ये जो लो बना है आप यहाँ पे देख रहे हैं हाई वॉल्यूम नोड, यहाँ भी थोड़े से हाई वॉल्यूम नोड बन रहे हैं। तो अगर हाई वॉल्यूम नोड क्रिएट हो जाए जहां पे लो बन रहा है, तो सेलर क्या करेंगे, यहाँ पे बॉटम के यहाँ पे क्या करेंगे, सेल नहीं करेंगे, यहाँ पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे, क्योंकि आगे जाके ये सपोर्ट का काम करेगा। हाई वॉल्यूम टॉप के पास बनेगा तो रेजिस्टेंस का काम करेगा, हाई वॉल्यूम बॉटम के पास बनेगा तो फ्यूचर का सपोर्ट यहाँ पे वर्कआउट हो सकता है। अब यहाँ पे हाई वॉल्यूम नोड दिखाई दे रहा है और यहाँ पे क्या होगा, जैसे ही स्टॉक यहाँ पे आएगा तो सपोर्ट का काम करेगा, तो यहाँ से प्राइस फिर से ऊपर जाने के चांसेस हो सकते हैं। तो आपको हमेशा ये याद रखना है, जहां पे हाई वॉल्यूम होगा और टॉप बनेगा वो आगे जाके रेजिस्टेंस बनेगा, या फिर जहां पे लो हाई वॉल्यूम होगा और बॉटम होगा तो वहां पे फ्यूचर सपोर्ट लेने की कोशिश कर सकता है। ये इंडिकेटर ऐसा हमें बताता है। ये था हमारा दूसरा रूल। तीसरा रूल है, अगर हाई वॉल्यूम है, कंटिन्यूअस हाई वॉल्यूम यहाँ पे दिखा रहा है या फिर यहाँ पे हाई वॉल्यूम दिखा रहा है और प्राइस फॉल हो रही है, प्राइस यहाँ पे फॉल हो रही है, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे सपोर्ट ब्रेक होने के चांसेस बहुत ज्यादा है, ऐसा समझना है। वॉल्यूम हाई, हाई वॉल्यूम और प्राइस क्या है, फॉलिंग है, प्राइस फॉल हो रही है, तो सपोर्ट ब्रेक करने के चांसेस है। इस तरीके से अगर चल रहा है और ये गिरते हुए वॉल्यूम, ये गिरते हुए प्राइस पे अगर वॉल्यूम बढ़ता है तो ये सपोर्ट क्या होगा, ब्रेक हो जाएगा और प्राइस नीचे आ जाएगी। तो आपको हमेशा ये ध्यान में रखना है कि अगर हाई वॉल्यूम पे प्राइस गिर रही है तो सपोर्ट ब्रेक हो सकता है, आपको सपोर्ट ब्रेक करने के बाद शॉर्ट पोजीशन आप बना सकते हो। सेम अगर वॉल्यूम हाई है, वॉल्यूम बढ़ रहा है और प्राइस भी बढ़ रही है, वॉल्यूम भी बढ़ रहा है और प्राइस भी बढ़ रही है, इसका मतलब यह है कि आपका रेजिस्टेंस ब्रेक होने के चांसेस है। अगर मान लीजिएगा इस तरीके से प्राइस यहाँ पे बढ़ रही है और यहाँ पे वॉल्यूम भी बढ़ रहा है, यहाँ पे भी नीचे आपको वॉल्यूम बढ़ता हुआ दिखाई दे, तो ये जो रेजिस्टेंस बना है ये रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाएगा, इसके चांसेस होते हैं। तो ये तीन रूल आपको हमेशा ध्यान में रखने हैं। मैं पहले फिर से एक बार बता देता हूं, अगर टॉप जहां पे बन रहा है वहां पे वॉल्यूम कम होगा तो वो प्राइस के ऊपर रिजेक्शन फेस होगा, क्योंकि जो बायर्स होंगे वो हायर प्राइस पे बाय नहीं करेंगे। वैसे ही बॉटम के पास अगर वॉल्यूम कम होता है तो वहां पे सेलिंग नहीं आएगी, वहां पे बाइंग होने के चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि वहां पे सेलर्स क्या होंगे, बहुत चीप है प्राइस सेल करने के लिए, इसकी वजह से सेल नहीं करेंगे। ये पहला रूल था। दूसरा रूल है, हाई वॉल्यूम नोड के पास, हाई वॉल्यूम नोड के पास अगर टॉप बनता है टॉप बनता है हाई वॉल्यूम नोड के साथ तो वो फ्यूचर का रेजिस्टेंस होगा, और अगर बॉटम बनता है हाई वॉल्यूम लोड के साथ तो वो फ्यूचर का सपोर्ट कहा जाएगा। तो ये दूसरा रूल है। और तीसरा रूल क्या है, हाई वॉल्यूम अगर होगा और प्राइस नीचे गिर रही होगी तो सपोर्ट ब्रेक हो जाएगा, और हाई वॉल्यूम के साथ अगर प्राइस बढ़ रही होगी तो रेजिस्टेंस ब्रेक होने के चांसेस है। तो ये बेसिकली ये पूरा का पूरा ये इंडिकेटर के रूल आपको पता होने चाहिए, उसके बाद आपको इसमें ट्रेड करना है। लेकिन ट्रेड करते वक्त एक और इंडिकेटर की मदद लेनी है। अगर इंडिकेटर की मदद नहीं लेनी है तो एक Strategy मैं आपको बताने वाला हूं जो कि आपको swing trading के लिए यूज कर सकते हैं। ट्रेडिंग स्विंग करना है, पाँच मिनट या पंद्रह मिनट के कैंडल के ऊपर नहीं लगाना है। सबसे पहले क्या करना है, डेली चार्ट ओपन करना है, और डेली चार्ट ओपन करने के बाद ये थोड़ा सा डिलीट कर देता हूं मैं। आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे जो मंथ स्टार्ट हो रहा है, अभी जून महीना, अभी जून महीना है, तो आपको बेसिकली मैंने शुरुआत में क्या कहा था कि ये इंडिकेटर आपको डिमांड और सप्लाई जोन बताता है। तो आपको बेसिक यही करना है कि जून महीने के लिए पिछले महीने का डिमांड और सप्लाई जोन कहाँ था ये स्टॉक का, इसकी मदद आपको इस प्रोफाइल volume profile indicator से होने वाली है। तो आपको क्या करना है, करंट मंथ चल रहा है जून, तो पिछला मई महीना था, तो एक मई से जब भी ट्रेडिंग शुरू हुआ, एक मई हो सकता है, दो मई हो सकता है, जब भी ट्रेडिंग डे शुरू हुआ है उस महीने का, वहां से लेके लास्ट ट्रेडिंग डे तक का Volume Profile आपको लगा देना है। जैसे कि हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे Volume Profile और सेकेंड ऑफ मे को हमारा यहाँ पे क्या हुआ था, ट्रेडिंग शुरू हुआ था, तो सेकेंड ऑफ मे की कैंडल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हम लगाएंगे ये सेकेंड ऑफ मे, ये सेकेंड ऑफ मे को हमने लगा दिया और यहाँ पे हम लगाएंगे थर्टी फर्स्ट मे तक। एक महीना कंप्लीट हो गया तो थर्टी फर्स्ट मे तक हम लगा देंगे। ये ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल का लगाया है, फिर भी हम इसको एडजस्ट कर देंगे थोड़ा, सेकेंड ऑफ मे। तो ये हमारा इंडिकेटर लग गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब आपको यहाँ पे ट्रेड किस तरीके से लेना है, जो ये हाई वैल्यू एरिया आपको दिखाई दे रहा है, ये लो वैल्यू एरिया दिखा रहा है, हाई वैल्यू एरिया और लो वैल्यू एरिया। आपको swing trading के लिए बाइंग जिससे जैसे करना है तो आप क्या करोगे, ये हाई वैल्यू एरिया जैसे ही क्रॉस हो जाता है, जैसे ही हाई वैल्यू एरिया क्रॉस हो जाता है तो आपको यहाँ पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है। सिंगल इंडिकेटर यूज करना मैं बता रहा हूं, swing trading के लिए बता रहा हूं, यहाँ पे कोई भी इंट्राडे ट्रेड नहीं लेगा इसकी मदद से। तो और बैक टेस्टिंग जरूर करना, मैंने बहुत सारी बैक टेस्टिंग की है और उसके बाद ही ये ट्रेड इनिशिएट किया है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, जैसे ही हाई वैल्यू एरिया क्रॉस हो जाता है एक बुलिश कैंडल के साथ, उस कैंडल के हाई के ऊपर आपको बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है। यहाँ पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी कहाँ मिलेगी, इस कैंडल के हाई के ऊपर बाई की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। उसी कैंडल का लो आपको स्टॉप लॉस लगाना है और यहाँ पे आप वन एस टू टू का रिस्क रिवॉर्ड मिनिमम ले सकते हो। मिनिमम वन एस टू टू का रिस्क रिवॉर्ड आपको मिल जाएगा। ट्रेडिंग अगर आप swing trading करते हो तो कैश के स्टॉक में आप डिलीवरी लेके बैठ सकते हो। फ्यूचर एंड ऑप्शन में आपको क्या करना होगा, थोड़ा सा ओवरनाइट पोजीशन यहाँ पे कैरी करनी होगी, लेकिन हाई वैल्यू एरिया क्रॉस करने के बाद ही बाय करना है। हाई वैल्यू एरिया क्रॉस करने के बाद जो भी बुलिश कैंडल होगी उसके हाई के ऊपर बाय करना है, उसी कैंडल के लो के नीचे स्टॉप लॉस आपको प्लेस करना है। अब यहाँ पे स्टॉप लॉस बहुत सारे लोग क्या करते हैं, ये पीओसी के नीचे भी स्टॉप लॉस प्लेस करते हैं, लेकिन रिस्क रिवॉर्ड उतना फेवरेबल नहीं होता। इसकी वजह से मैं ब्रेकआउट कैंडल के लो के नीचे स्टॉप लॉस लगाने के लिए बोल रहा हूँ। और आपको अगर शॉर्ट की पोजीशन बनानी है तो आपको क्या करना होगा, ये लो वैल्यू एरिया जो है एल वी ए जिसे हम कहते हैं लो वैल्यू एरिया, इसके नीचे जो भी रेड कलर की कैंडल बनेगी इसके लो के नीचे आपको शॉर्ट पोजीशन बनानी है और हाई के ऊपर आपको स्टॉप लॉस प्लेस करना है। तो ये बेसिक्स है, इसको आपको ध्यान से Trade करना है। पहले बैक टेस्ट कीजिएगा बहुत सारे स्टॉक के ऊपर और उसके बाद ही इंडिकेटर यूज कीजिएगा। बहुत सारे लोग कहते हैं कि पीओसी जब क्रॉस हो जाएगा या फिर पीओसी के नीचे स्टॉक आ जाएगा तो आप यहाँ पे शॉर्ट की पोजीशन बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको लो वैल्यू एरिया जो कि हमारे रूल के साथ जाता है, क्योंकि लो रूल में हमने क्या कहा था कि अगर लोएस्ट बॉटम बन रहा है वहां पे अगर वॉल्यूम कम है तो वो सपोर्ट का काम कर सकता है, तो आपको ये सपोर्ट ध्यान में देना है। तो अगर ये low value area resistance support break करने की सिचुएशन है, मतलब हाई वॉल्यूम के साथ यहाँ पे ब्रेकआउट आ रहा है, तो आप यहाँ पे शॉर्ट की पोजीशन बना सकते हैं। और जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं जो हाई वैल्यू एरिया है इसमें वॉल्यूम बढ़ता रहा है और राइजिंग है, प्राइस राइज हो रहा है और वॉल्यूम भी राइज हो रहा है, इसकी वजह से ये रेजिस्टेंस ब्रेक करने के हालत में है। और जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे रेजिस्टेंस ब्रेक हो गया है। तो इस तरीके से आपको ये प्रोफाइल जो है वो volume profile indicator जो है वो यूज करना है। और इंट्राडे में अगर यूज करना चाहते हो तो पाँच मिनट के कैंडल के ऊपर आपको वीकली बेसिस पे ऊपर पूरा वैल्यू एरिया मिल जाएगा और उसके साथ एक मूविंग एवरेज आप लगा लोगे तो आप इस तरीके से उसे यूज कर सकते हैं। अब पाँच मिनट के लिए यूज करने के लिए अगर आप इस Strategy को यूज करेंगे तो वोलेटिलिटी के साथ आपको एक और इंडिकेटर लगेगा। इसकी वजह से मैं बोल रहा हूं कि आरएसआई, एमएसीडी या फिर मूविंग एवरेज, इन तीनों में से कोई एक इंडिकेटर का कॉम्बिनेशन बना के आप ये Strategy बना सकते हैं। फिलहाल मैंने वो Strategy बैक टेस्ट नहीं की है अभी, मेरा अभी बैक टेस्टिंग उसके ऊपर चल रहा है। अगर बैक टेस्टिंग सक्सेसफुल हो जाता है तो मैं आपके लिए वो भी एक Strategy लेके आऊंगा बहुत जल्द। फिलहाल आप swing trading के लिए इस इंडिकेटर का यूज कर सकते हैं और सप्लाई जोन और demand zone इस इंडिकेटर की मदद से ढूंढ सकते हैं और मार्क करके रख सकते हैं। So that's it for today. I hope आपको वीडियो पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कीजिएगा, कमेंट में बताइएगा मुझे कि आपको आपके जो भी क्वेश्चंस है वो आप पूछ सकते हैं, मैं आंसर करने की कोशिश करूंगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।